Hello students, welcome to genius IAS. स्वागत है आपका general science MCQ series biology में। आज का जो हमारा टॉपिक होगा वो होगा सेल। तो सेल क्या होती है, कौन कौन से उसके स्ट्रक्चर हैं, उनसे रिलेटेड प्रीवियस एग्जाम में जितने भी क्वेश्चन हैं हम उन्हें डिस्कस करेंगे डिटेल में। ठीक है, तो चलिए अपने टॉपिक के साथ आगे बढ़ते हैं। सो, सबसे पहले देख लेते हैं कि सेल क्या है। So cell is the basic structural basic structural and functional, or you can say that fundamental unit of life, fundamental unit of life. ठीक है, सेल जो है लाइफ की स्ट्रक्चरल यूनिट है, फंक्शनल यूनिट है, फंडामेंटल यूनिट है या बेसिक यूनिट है। कोई भी क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछे तो आपके सभी आंसर्स, सभी क्वेश्चंस का एक ही आंसर है, सेल। तो सेल को हम क्यों बोलते हैं ऐसा? क्योंकि सेल से ही बाकी ऑर्गन्स की शुरुआत होती है। ठीक है, तो सेल के अंदर डिफरेंशिएशन होगा, उसके अंदर डिवीजन होता रहेगा, फिर स्पेशलाइज्ड फंक्शन के हिसाब से हम सेल के ग्रुप बना देंगे और उन ग्रुप ऑफ स्पेशलाइज्ड सेल को हम क्या बोलते हैं, टिश्यू। तो सेल से बनेंगे टिश्यू। ऐसे ही फिर टिश्यू के अंदर फिर से डिफरेंशिएशन होगा और डिवीजन होगा, तो फिर आगे जाके टिश्यू भी अपने अलग अलग ग्रुप बना लेते हैं, तो टिश्यू से बनेंगे ऑर्गन। ऑर्गन से मतलब एक ऑर्गन से रिलेटेड जितनी भी चीजें हैं जब हम उनके साथ मिला दें तो वो कहलाएंगे ऑर्गन सिस्टम। ठीक है, और इन सभी सिस्टम को हम जब एक ही चीज के अंदर फिट कर दें वो क्या है, ऑर्गेनिज्म। तो इस तरीके से क्या है, उत्पत्ति हुई ऑर्गेनिज्म की। तो यानी क्या हुआ, सारा का सारा बेस या फंडामेंटल या फिर स्ट्रक्चर किस पे डिपेंड है, सेल पे। तो इसलिए हम सेल को क्या बोलते हैं, बेसिक, फंडामेंटल और स्ट्रक्चरल यूनिट ऑफ लाइफ। अब इसके क्या है, अलग अलग फंक्शंस हैं। तो बॉडी के अंदर जितने भी फंक्शन है वो किस पे बेस है, सेल पे। तो इसलिए हम क्या बोलते हैं इसे, फंक्शनल यूनिट ऑफ लाइफ। किसने बताया था, सेल के डिस्कवरी की थी रॉबर्ट हुक ने। कब की, 1665 में। उन्होंने जो ऑर्चिड प्लांट की रूट है उस पे काम किया था, ऑर्चिड प्लांट रूट। तो वहां पे जो स्ट्रक्चर देखा गया वो कॉर्क लाइक स्ट्रक्चर था, इसके अंदर कोई भी लिक्विड या कोई भी मैट्रिक्स नहीं था, जिसकी वजह से सेल उन्हें क्या दिखी, जैसे कि आपका हेक्सागोनल स्ट्रक्चर, जैसे कि आपका मधुमक्खी का छत्ता होता है, इस तरीके से। ठीक है, तो ये थी कौन सी सेल, ये थी डेड सेल। बात हुई लिविंग सेल की, तो जब लिविंग सेल है उसके बारे में बताया एंटन वॉन लीवेनहुक ने।
ठीक है, कि सेल जो है उसके अंदर मैट्रिक्स भी प्रेजेंट होता है और उस मैट्रिक्स के अंदर सेल के छोटे छोटे ऑर्गन होते हैं जिसको हम बोलते हैं cell organelles. Clear? So living cell के बारे में किसने बताया? ए वी लीवेनहुक ने। देन जो स्मॉलेस्ट सेल है वो क्या है? माइकोप्लाज्मा। और माइकोप्लाज्मा पे कोई सेल वॉल नहीं होती, ठीक है। देन लार्जेस्ट सेल क्या है? लार्जेस्ट है आपकी ऑस्ट्रिच एग। और लॉन्गेस्ट जो सेल है वो है नर्व फाइबर, या आप कह सकते हो न्यूरॉन्स। क्लियर? तो ये कुछ क्वेश्चंस आपसे डायरेक्टली पूछ लिए जाते हैं। सो ऐसे ही कुछ क्वेश्चंस हम डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए अपने टॉपिक के साथ आगे बढ़ते हैं। फर्स्ट क्या है, how many chromosomes are there in humans. Chromosome कहाँ होते हैं? सेल के अंदर होता है न्यूक्लियस। सेल के अंदर क्या होता है? न्यूक्लियस, जो सेल को कंट्रोल करता है। इस न्यूक्लियस के अंदर ऐसे थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर होते हैं जिन्हें हम बोलते हैं क्रोमोसोम। तो कितने क्रोमोसोम होते हैं ह्यूमन बींग्स के अंदर? 23 पेयर्स ऑफ क्रोमोसोम होते हैं, 23 पेयर्स, जिसमें से हम इसे तोड़ेंगे 22 पेयर्स और 1 पेयर। ठीक है, ये 22 पेयर्स सिमिलर होते हैं तो इनको बोलते हैं हम somatic chromosome. Somatic chromosome same होते हैं। वन पेयर कैसा है? वो है आपका सेक्स क्रोमोसोम। तो कभी-कभी सेक्स क्रोमोसोम का दूसरा नाम पूछ लिया जाता है, इन्हें हम बोलते हैं एलोसोम्स, और सोमैटिक को बोलेंगे हम ऑटोसोम्स। ठीक है, तो एलोसोम्स या सेक्स क्रोमोसोम क्या है? एलोसोम्स। अब देखो, यानी ये हो गए 44। अब ये डिसाइड करेगा या तो होगा एक्स एक्स या होगा एक्स वाई, तभी इन्हें सेक्स क्रोमोसोम बोला गया है क्योंकि यही रिप्रेजेंट करता है सेक्स को। अगर एक्स एक्स क्रोमोसोम है तो सेक्स कौन सा होगा आपका? फीमेल, जिसको हम रिप्रेजेंट करते हैं इस तरीके से। और अगर एक्स वाई है तो मेल, और इसको रिप्रेजेंट करते हैं ऐसे। क्लियर है? तो 23 पेयर मतलब कितने हो गए? 46। तो आंसर क्या होगा आपका? 46। जो स्मॉलेस्ट यानी मिनिमम नंबर ऑफ क्रोमोसोम किसके अंदर होते हैं? एस्केरिस के अंदर, या कह सकते हैं हम लिवर फ्लूक, जिसमें टोटल 2 क्रोमोसोम है। ठीक है, यानी 1 पेयर। और जो मैक्सिमम नंबर ऑफ क्रोमोसोम है वो किसके अंदर है? वो है टेरिडोफाइट्स में।
ठीक है, कितने हैं टोटल? है 1260 टोटल नंबर ऑफ क्रोमोसोम है, या आप कह सकते हो 630 पेयर्स। क्लियर? सो ये थे क्रोमोसोम से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस जो डायरेक्टली एग्जाम में पूछे जाते हैं। और ये टेरिडोफाइट भी क्या है, एक फर्न है। क्लियर है यहाँ तक? चलिए नेक्स्ट क्या क्वेश्चन है, the number of chromosome pairs found in cells of human body. अब पेयर्स में पूछा है तो कितने होंगे, 23 पेयर। ठीक है, तो हमारे में कैसे होंगे, 44 plus X X, 44 plus X Y. ठीक है, तो ये हो गए क्या, फीमेल, और ये होगी मेल। इस तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं। Then which organelle in cell other than nucleus contains DNA? कौन सी ऐसी सेल ऑर्गेनेली है जिसके अंदर, देखो न्यूक्लियस के अंदर क्या होता है, डीएनए होता है। डीएनए क्या करता है, मतलब एक जेनेटिक मटेरियल का काम करता है, यानी वो कैरेक्टर्स को पेरेंट्स से ऑफस्प्रिंग में ट्रांसफर करेगा। ठीक है, अब ऐसी कौन सी ऑर्गेनेली है न्यूक्लियस के अलावा जिसके अंदर खुद का डीएनए होता है, तो वो होते हैं माइटोकॉन्ड्रिया एंड साथ में क्लोरोप्लास्ट। तो क्लोरोप्लास्ट सभी में नहीं पाया जाता, मतलब प्लांट्स में होता है, एनिमल्स में नहीं होता, या ब्लू ग्रीन जो एल्गे होते हैं, ग्रीन एल्गे या ब्लू ग्रीन एल्गे, उनमें भी पाया जा सकता है, लेकिन हर किसी में नहीं होता, इसलिए जो सभी में पाई जाती है वो ऑर्गेनेली कौन सी आपकी, माइटोकॉन्ड्रियन। लाइसोसोम क्या है, लाइसोसोम है आपका suicidal bags of cell. Suicidal bag क्यों बोलते हैं, because while engulfing foreign particles that coming inside the cell outside from outside, it engulf its own cell. ठीक है, मतलब बाहर से आने वाले जितने भी फॉरेन पार्टिकल हैं उनको इंगल्फ कर लेता है, यानी उनका क्या करेगा, उनका हाइड्रोलिसिस करेगा। तो कैसे करेगा, इसके अंदर होते हैं हाइड्रोलिटिक एंजाइम्स, जो क्या करेंगे, हाइड्रोलिसिस करेंगे। तो ये हाइड्रोलिटिक एंजाइम्स यानी चाहे कोई बैक्टीरिया हुआ, वायरस हुआ, क्या करता है कि कोई ना कोई प्रोटीन कोट उसके ऊपर होता है तो उसका कर देगा ब्रेकडाउन या उसके डीएनए को डिस्ट्रॉय। तो इस तरीके से खुद की सेल भी इसकी इसी तरीके से बनी होती है, किसी कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन या लिपिड्स की, तो खुद की सेल को भी इंगल्फ कर लेता है। खुद को मारना क्या कर लेता है, सुसाइड, तो इसलिए बोलेंगे हम इसे सुसाइडल बैग। क्लियर? सेंट्रियोल जो है किसमें होते हैं, एनिमल सेल में प्रेजेंट होते हैं, जिसमें से एस्ट्रल रेज निकलती हैं जो किसमें हेल्प करती हैं, सेल डिवीजन में, हेल्प्स इन सेल डिवीजन। ठीक है, गोल्जाई अपरेटस क्या है, कैमिलो गोल्जाई ने बताया था इनके बारे में। थ्री डी स्ट्रक्चर होता है इसका, ठीक है, जिसमें इस तरीके से शेप होती है। ये हो गई आपकी सिस और ये हो गई आपकी ट्रांस, जो हेल्प करती हैं अदर सेल ऑर्गेनेलीज के फॉर्मेशंस में, ठीक है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के साथ मिलके हेल्प करेगी। दूसरा जो गोल्जी अपरेटस हैं वो क्या करते हैं, जो एक्स्ट्रा सेलुलर मटेरियल है उसको स्टोर भी कर लेते हैं, तो स्टोर हाउस ऑफ सेल भी कह सकते हैं। लेकिन जब रिक्वायरमेंट होती है तो रिक्वायरमेंट के टाइम पे क्या होता है, सेल ब्रस्ट हो जाती है और जो भी मटेरियल हमें चाहिए वो बाहर आ जाता है, तो इसलिए हम बोलते हैं इसे atom bomb of cell. Clear? Next है which of the following statement is correct. इनमें से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है? सबसे पहले prions are the smallest free living cells. जो स्मॉलेस्ट फ्री लिविंग सेल है वो है माइकोप्लाज्मा। क्या है? माइकोप्लाज्मा। तो प्रियॉन्स क्या होते हैं? प्रियॉन्स जो है वायरस लाइक ऑर्गेनिज्म होते हैं, virus like organism. But virus का क्या है, जेनेटिक मटेरियल होता है, लेकिन इसके अंदर कोई जेनेटिक मटेरियल नहीं होता, which don't contain any genetic material. ठीक है। Then cell wall of mycoplasma is made up of amino sugar. जो माइकोप्लाज्मा है उसकी सेल वॉल किसकी बने होते हैं? तो हमने पढ़ा था कि माइकोप्लाज्मा क्या होते हैं, विदाउट सेल वॉल होते हैं। बैक्टीरिया लाइक ऑर्गेनिज्म है जो क्या है, विदाउट सेल वॉल। तो ये क्या होगा आपका, रॉन्ग हो जाएगा। Viroids consist of single stranded RNA molecule. जो वायरॉइड है वो क्या है, वो सिंगल स्ट्रैंडेड मतलब एक ही स्ट्रैंड है, उसका जेनेटिक मटेरियल क्या दे रखा आपका, आरएनए, ठीक है। लेकिन कौन सा आरएनए होता है, इसके अंदर सर्कुलर आरएनए मॉलिक्यूल होता है। Then rickettsias lack cell wall, तो रिकेट्सियस के अंदर सेल वॉल नहीं होती, ठीक है। और इसके अंदर क्या होता है, इसमें भी सेल वॉल नहीं होती, नो सेल वॉल। वायरेट्स क्या है, यानी वायरस लाइक है बट उसके ऊपर सेल वॉल नहीं है। वायरस लाइक है, अगर उसके अंदर जेनेटिक मटेरियल नहीं है तो हम बोलेंगे प्रियोन्स, ठीक है। और ऐसे ही अगर न्यूक्लियस के ऊपर सेल वॉल ना हो तो हम उसे क्या बोलेंगे, न्यूक्लियोइड। क्लियर? मतलब सेल मेम्ब्रेन ना हो तो, अगर न्यूक्लियस के ऊपर उसकी मेम्ब्रेन नहीं है तो हम बोलेंगे उसे न्यूक्लियोइड। यानी आपका जो क्रोमोसोम स्ट्रक्चर है वो ऐसे ही पड़ा हुआ है साइटोप्लाज्म में कहीं भी, तो इसकी वजह से ना तो उसके अंदर खुद का क्या होगा, मटेरियल होगा, ना उसकी मेम्ब्रेन होगी। चलिए तो नेक्स्ट है the reason of large scale diversity among organism. Organism के अंदर जो चेंजेस आ रहे हैं, डाइवर्सिटी का मतलब वेरिएशंस, वो किसकी वजह से आ रही हैं, कि वो अपने आप को इन्वायरमेंट के अकॉर्डिंग अडप्ट कर रहे हैं इस वजह से, या फिर कोऑपरेशन की वजह से, यानी म्यूचुअल रिलेशनशिप है, देन म्यूटेशन या फिर पॉलीप्लोइडी। तो इसमें जो आंसर होगा आपका वो होगा म्यूटेशन। म्यूटेशन में क्या होता है, यानी जो जीन है उसमें या तो कुछ ना कुछ ऐड हो जाएगा, मतलब इंसर्शन, ठीक है, या फिर उस वो क्या होगा, डिलीट हो जाएगा, डिलीशन। तो उसकी वजह से क्या होंगे, लार्ज स्केल डाइवर्सिटी होगी किसकी, ऑर्गेनिजम्स की। क्लियर? नेक्स्ट है which of the following does not have sex chromosome. किसके अंदर सेक्स क्रोमोसोम नहीं होते, मतलब जो इंडिविजुअल है वो क्या करेगा, एग देगा और वो एग ही क्या बन जाएंगे, ऑर्गेनिज्म बन जाएंगे। तो ऐसा किसमें होता है, जिसमें एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है। तो आपके ऑप्शंस है मंकी, टाइगर, बटरफ्लाई, फ्लाई और लिजर्ड। तो लिजर्ड के अंदर क्या है, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, तो क्या हो जाएंगे, इसमें सेक्स क्रोमोसोम नहीं है। Clear? How does the plant cell differ from animal cell? Plant cell और एनिमल सेल में क्या डिफरेंस है? पहली बात देखो, प्लांट्स अपना खाना स्वयं बनाते हैं और हम प्लांट्स पे डिपेंड हैं, यानी प्लांट ऑटोट्रॉफ है और ह्यूमन बींग्स या अदर एनिमल्स क्या है, हेटेरोट्रॉफ। तो वो बनाते कैसे हैं, यानी उनके अंदर क्या होता है, क्लोरोप्लास्ट। तो पहली बात कि प्लांट्स के अंदर क्या होगा, क्लोरोप्लास्ट होता है, बट हमारे अंदर नहीं होता। दूसरा, प्लांट्स के ऊपर सेल वॉल होती है। क्यों है सेल वॉल की जरूरत? देखो हम क्या करते हैं, हमारे ऊपर मेम्ब्रेन है, प्लांट के अंदर भी मेम्ब्रेन है, बट उन पे एक एक्स्ट्रा कोटिंग और चाहिए, एक एक्स्ट्रा कवरिंग और चाहिए, क्योंकि क्या होते हैं, प्लांट बाहर हैं, अब धूप है, आंधी है, तूफान है, बारिश है, तो वो अपने आप को बचाएंगे कैसे? हम क्या करते हैं, हमें धूप लगे तो घर में आ जाते हैं, गर्मी लगे तो हम एसी चला लेते हैं। तो ऐसे ही अपने आप को इन्वायरमेंट से प्रोटेक्ट करने के लिए क्या कर होती है, उनके ऊपर सेल वॉल होती है। तो प्लांट्स पे सेल वॉल होते हैं और एनिमल्स में नहीं होती। ठीक है। माइटोकॉन्ड्रिया, माइटोकॉन्ड्रिया जो है सेल को काम करने के लिए क्या करता है, एनर्जी प्रोवाइड करता है, इसलिए हम बोलते हैं इसे पावर हाउस ऑफ सेल। और किस फॉर्म में देता है एनर्जी, एटीपी की फॉर्म में। ठीक है, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट।
देन प्रोटोप्लाज्म यानी जिसके अंदर साइटोप्लाज्म प्लस न्यूक्लियोप्लाज्म दोनों मिक्स कर दें तो क्या बन जाएगा, प्रोटोप्लाज्म। मतलब द्रव्य होना चाहिए जिसकी वजह से सेल ऑर्गेनलीज उसके अंदर जीवित रह सके, वो फंक्शन कर सके। न्यूक्लियस क्या है, सेल को कंट्रोल करता है। प्रोटोप्लाज्म को बोलते हैं फिजिकल बेसिस ऑफ लाइफ। क्या बोलते हैं, फिजिकल बेसिस ऑफ लाइफ, मतलब वो लिक्विड, फिजिकल मतलब कोई ना कोई फिजिकल स्टेट है जो क्या है, लाइफ के लिए बहुत ही जरूरी है, क्योंकि अद-, अगर प्रोटोप्लाज्म वहां नहीं है तो बाकी ऑर्गेनलीज भी नहीं मिलेंगी, तो सेल क्या हो जाएगी, डेड। क्लियर। नेक्स्ट है what is not found in animal cell. Animal cell के अंदर क्या नहीं होता, अभी पढ़ा था हमने, सेल वॉल नहीं होती, तो सेल वॉल ऑफ सेलुलोज चाहे किसी की भी बनी हो सेल वॉल होती ही नहीं है। ठीक है, न्यूक्लियस हर एक सेल में होता है। One term that generates the maximum number of ATP atoms in our system. हमारे बॉडी के अंदर को-, बहुत सारे सिस्टम हैं, है ना, अलग-अलग सिस्टम होते हैं, जैसे डाइजेस्टिव सिस्टम हो गया, एक्सक्रेटरी सिस्टम हो गया, फिर ओस्मो रेगुलेटरी सिस्टम हो गया। तो इस तरीके से क्या है, अब उन सिस्टम में सबसे ज़्यादा जो है एटीपी कौन रिलीज करता है, तो सबसे ज़्यादा एटीपी रिलीज होगी आपकी क्रेब्स साइकिल के अंदर, क्योंकि जब ग्लूकोज का ब्रेकडाउन होगा तो क्या होता है, सी ओ टू प्लस एच टू में टूटता है। तो इस दौरान क्या है, फोर एटीपी रिलीज होते हैं, लेकिन दो जो है वापस कंज्यूम कर लिए जाते हैं, तो कितने बचेंगे, टू। और क्रेब्स साइकिल के अंदर होते हैं आपके, जिसके अंदर मेन जो एटम मॉलिक्यूल है वो क्या बनता है, सिट्रिक एसिड, जो कि एक थ्री कार्बन कंपाउंड है, इसलिए हम इसको बोलते हैं सिट्रिक एसिड साइकिल। ठीक है, इसमें कितने एटीपी रिलीज होंगे आपके, थर्टी सिक्स। और ये सारा होता है किसके दौरान, ये होता है हमारा एरोबिक रेस्पिरेशन के दौरान। क्लियर है। नेक्स्ट है which of the following organelle is known as power house of cell. अभी पढ़ा था हमने माइटोकॉन्ड्रिया। राइबोसोम क्या है, राइबोसोम हेल्प करता है प्रोटीन फॉर्मेशन में, इसलिए ये है प्रोटीन फैक्ट्री। सेंट्रोसोम है हमारा सेल डिवीजन में हेल्प करेगा। और सेल मेम्ब्रेन क्या है, ऑर्गेनिज्म के अंदर प्रोटेक्शन का काम करती है, मतलब प्रोटेक्टिव लेयर है ये, एक्ट एज अ गार्ड।
मेम्ब्रेन जो है परमिएबल भी हो सकती है, इम्परमिएबल भी हो सकते हैं और सेमी परमिएबल भी हो सकते हैं। तो हमारी जो स्किन है वो भी क्या एक सेल मेम्ब्रेन है, और कैसी हमारी स्किन? सेमी परमिएबल। क्यों? उसमें से स्वेट तो बाहर आ जाता है, मतलब वाटर और सॉल्ट्स तो बाहर आ गए, लेकिन सारी चीजें बाहर नहीं निकलती। ऐसे तो क्या होगा, बॉडी के अंदर कुछ रहेगा ही नहीं। क्लियर? तो यानी जो सिलेक्टिव थिंग्स को अपने में से पास होने दे वो सेमी परमिएबल, जो सब कुछ पास होने दे वो परमिएबल, और जो कुछ भी पास नहीं होने दे वो क्या होगा, impermeable. Corpus luteum is a mass of cells. Corpus luteum जो है एक मास होता है सेल का, जो हर एक रिप्रोडक्टिव साइकिल के अंदर फीमेल के अंदर बनता है। ठीक है, कहाँ पे? उसकी ओवरी में, मेंस्ट्रुअल साइकिल के दौरान। तो अगर देखो उसको बोलते हैं कॉर्पस ल्यूटियम। अगर फर्टिलाइजेशन हो जाए तो क्या होगा, यानी कॉर्पस ल्यूटियम आपका एक एग की तरह काम करेगा, तो उसमें फर्टिलाइजेशन होते ही क्या हो जाएगा, वो फर्टिलाइज्ड एग बन जाएगा, यानी जाइगोट, जाइगोट से एम्ब्रियो, एम्ब्रियो से फीटस। ठीक है, अगर प्रेग्नेंट नहीं होते तो क्या होता है, वो व्हाइट डिस्चार्ज के फॉर्म में बाहर आ जाता है, तो उसे हम बोलते हैं कॉर्पस एल्बिकन्स। ठीक है, एक कॉर्पस जो है ब्रेन में भी प्रेजेंट होता है, उसे हम बोलते हैं कॉर्पस कैलोजम। कॉर्पस कैलोजम ये क्या होता है, ब्रेन जो है दो हेमिस्फेयर की फॉर्म में है, तो इन दोनों स्फेयर को आपस में जोड़ने के लिए कौन काम करता है, कॉर्पस कैलोजम। ठीक है, then plasma membrane is built up of. Plasma membrane बनी होती है किसकी, ग्लाइकोलिपिड्स की, मतलब लिपोप्रोटीन्स की भी कह सकते हो। तो यह है प्रोटीन और लिपिड। क्लियर? वैसे कार्बोहाइड्रेट भी होते हैं, लेकिन तीनों का ऑप्शन है नहीं इसमें, इसलिए आप क्या करोगे, सिर्फ बोथ को लगाओगे। Which of the following cell organelles play the most significant role in protein synthesis? Protein synthesis में कौन सी ऑर्गेनेली हेल्प करती है, हमने अभी पढ़ा था, कौन करता है, राइबोसोम को क्या बोलते हैं, protein factory of the cell. तो आंसर क्या होगा आपका, राइबोसोम किस में है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम क्या करता है, जितनी भी सेल के अंदर चीजों की रिक्वायरमेंट पड़ती है तो उनके सिंथेसिस में हेल्प करेगा। तो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम दो टाइप का होता है, एक होता है एस ई आर और एक होता है आर ई आर। ठीक है, तो एस ई आर मतलब स्मूथ, उसके ऊपर कोई राइबोसोम प्रेजेंट नहीं है। आर ई आर मतलब रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, यानी उस पर राइबोसोम प्रेजेंट है, और राइबोसोम किस में हेल्प कर रहा है, प्रोटीन फॉर्मेशन में। तो इसलिए एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम एंड राइबोसोम दोनों हो जाएंगे, बाकी सबका हमने पढ़ लिया है। नेक्स्ट है lymphocyte cells are formed in which part of human body. Lymphocyte क्या है, डब्ल्यूबीसी की एक टाइप है।
ठीक है, type of white blood cells जो क्या करते हैं, हमें इम्यून सिस्टम प्रोवाइड करते हैं। और इसकी फॉर्मेशन होती है, जितनी भी ब्लड सेल्स हैं उनकी फॉर्मेशन होती है बोन मैरो में। लेकिन जो डब्ल्यूबीसी है वो दो टाइप के हैं, बी और टी सेल्स, बीटा लिम्फोसाइट्स और टी लिम्फोसाइट्स। तो इन इनकी जो फॉर्मेशन है बोन मैरो में तो होती ही है, लेकिन मैचुरेशन कहाँ होती है इनकी, स्प्लीन में। तो यहाँ पे आपका बोन मैरो ऑप्शन नहीं है, तो क्या होगा आंसर आपका, स्प्लीन। स्प्लीन के अंदर मैच्योर हो जाती है। नेक्स्ट है cellular and molecular control of programmed cell death. देखो यानी क्या होता है, सेल के अंदर डिवीजन होता रहता है बट उनको कंट्रोल भी किया जाता है। तो इस तरीके से जो प्रोग्राम्ड सेल डेथ होती है उसे हम क्या बोलते हैं, उसे बोलते हैं एपोप्टोसिस। एजिंग होता है मतलब बुढ़ापे बुढ़ापे की तरफ अग्रसर होना। डीजनरेशन मतलब सेल के अंदर डिवीजन ही रुक जाए, और नेक्रोसिस मतलब मुरझाना, ये होता है प्लांट्स के अंदर जब पत्तियां पत्तियों के अंदर ग्रोथ रुक जाती है। Which of the following statement is not true with regard to transplantation of stem cells in animal? जो स्टेम सेल्स हैं हम उन्हें ट्रांसप्लांट करेंगे, मतलब एक ऑर्गन से दूसरे ऑर्गन के लिए, या फिर एक एनिमल से दूसरे एनिमल में, या ह्यूमन बीइंग से दूसरे ह्यूमन में। तो उससे रिलेटेड कौन सी स्टेटमेंट ट्रू नहीं है, ये ध्यान रखना आप नोट का बिल्कुल। So the multi they multiply themselves throughout the life span of an animal. ये जो है क्या करती हैं, खुद को मल्टीप्लाई करती रहती हैं जब तक एनिमल है, ठीक है, तो ये सही है बिल्कुल। They repair the damage tissues of the organ. अब ये पूरी थ्रू आउट लाइफ अगर मल्टीप्लाई करते रहते हैं तभी तो हम डैमेज टिश्यू को रिप्लेस करके स्टेम सेल से उसका रिजनरेशन कराते हैं, तो ये भी ठीक ठीक है। They have capacity to produce one or more type of specialised cell. ये क्या है, अपने जैसे और सेल्स बना सकते हैं, या हम जो स्टेम सेल यूज करते हैं उससे दूसरी टाइप की सेल भी ग्रो कर सकते हैं, सही है। They are found only in embryo में नहीं है, क्या है, स्टेम सेल्स जो हैं अदर टिश्यूज में भी पाई जाती हैं, क्लियर, जैसे स्किन के हो गई। With reference to the latest development in stem cell research consider the following statement. अभी स्टेम सेल पे रिसर्च जारी है, ठीक है, मतलब हम बोलते हैं कि जो सेल है ह्यूमन बीइंग के अंदर या किसी भी एनिमल में, एक ऐसी सेल होती है जो सिर्फ एक ही बार लाइफ में फॉर्मेशन होते है, उसके बाद अगर उनमें कोई भी डिफेक्ट होता है तो उसे हम दोबारा नहीं बना सकते। जैसे कि हम नर्व सेल्स की बात करते हैं, तो रिसर्च इसी तरीके से जाए कि उनसे हम नर्व सेल्स भी जनरेट कर सकते हैं कि नहीं कर सकते। So the only source of human stem cells are the embryos at the blastocyst stage.
तो इसने बोला है कि जो ह्यूमन सेल्स, स्टेम सेल्स हैं, उनके लिए ओनली सोर्स क्या है कि एम्ब्रियो, यानी जब बच्चा पेट में होता है ना, मतलब जाइगोट से थोड़ी सी डेवलपमेंट होती है, जब उसके अंदर ब्लास्टोसिस्ट स्टेज होती है, यानी 16 से 32, 32 से 64, इस तरीके से डिवीजन होता जाता है। तो उस टाइम क्या होगा, बिल्कुल होता ही है, सिर्फ वही एक बेस्ट सोर्स है। The stem cells can be derived without causing destruction. हम इसको जब बाहर निकालेंगे तो हमारी जो ब्लास्टोसिस्ट है उसको कोई भी डैमेज नहीं होना चाहिए, मतलब सेल्स का एक थिक मास है ब्लास्टोसिस्ट, ठीक है। Stem cells can regenerate themselves in vitro virtually forever, यानी हम किसी टेस्ट ट्यूब के अंदर इसे फर्टिलाइज करा सकते हैं, रीजनरेट करा सकते हैं, फिर एनिमल्स में उसे इंट्रोड्यूस करा सकते हैं। Indian Research Centre also created a few cell line which can be develop into many types of tissues. तो ऐसे ही कुछ सेल लाइन डेवलप भी की हैं जिससे हम बहुत सारे टिश्यूज डेवलप कर सकते हैं, मतलब रीजनरेशन करा सकते हैं अगर किसी ऑर्गन में डिफेक्ट आता है तो। और उसी पे बेस आजकल क्या किया जाता है, जो प्लेसेंटा है उसे स्टोर कर लिया जाता है, उससे क्या होगा, यानी फ्यूचर में वो प्लेसेंटा के अंदर किसकी सेल होंगी, मदर की भी और फादर के भी, क्या है बच्चे के अंदर कैरेक्टर आए हैं, तो उसकी जो जनरेशन है, मतलब जो बेबी है उसके मदर फादर और आगे आने वाली जनरेशन के वो काम आ सकते हैं, ठीक है। अगर कोई भी इंजरी होती है तो, तो उससे स्टेम सेल से हम बाकी ऑर्गन को रीजनरेट करेंगे, तो इससे इसके आंसर होंगे ऑल। क्लियर। सो ये था सेल से रिलेटेड टॉपिक या प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन। तो ऐसे ही हम कुछ और क्वेश्चन के साथ मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में एक नए टॉपिक के साथ। अभी के लिए इतना ही। Thank you, have a nice day, good luck for your exam.